नमस्कार दोस्तों, हम सीख रहे हैं 2D Animation और 2D Animation में आपको बता रहे थे Animate CC के बारे में। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा camera का यूज कैसे करते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों मैंने ये एक सीन क्रिएट किया हूँ और इस पे जो है हम एक camera का यूज करेंगे और उसकी मदद से हम कैसे किसी भी सीन को हम जूम कर सकते हैं और उसको लेफ़्ट राइट या कहीं भी उसको एनिमेट करा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं लेयर के ऊपर एक camera का सीन बना हुआ है। जब इस पे क्लिक करते हैं तो आपको एक लेयर यहाँ पे क्रिएट हो जाता है और यहाँ पे एक जो है कंट्रोल करने का ऑप्शन आ जाता है। तो आप इसको अगर इस तरफ बढ़ाते हैं तो आपका जूम होता है और इस तरफ अगर करते हैं तो जूम आउट होता है। इसी तरह से अगर आप चाहते हैं, मान लीजिए हमारा जूम हो गया कुछ इस टाइप से और ये कैरेक्टर को आप चाहते हैं बीच में लाने के लिए, तो आप यहाँ पे कहीं पे भी आप कर्सर ले जाएं और इस टाइप से ड्रैग कर सकते हैं या इस टाइप से ड्रैग कर सकते हैं, जिस तरफ भी आपको करना है। और इसमें क्या होता है, अगर मैं आपको छोटा करूँ, अगर आप यहाँ पे करेंगे तो आपका ये नहीं होगा। ये आपका माउस का पॉइंटर जो है इस सीन के साथ जो बीच में या साइड, मतलब सीन के अंदर होना चाहिए, अदरवाइज ये काम नहीं करता है। तो इस टाइप से हमने इसको बीच में किए और मैं और जूम कर लेता हूँ, इतना बड़ा मैंने किया। और अगर यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन है, अगर इसको क्लिक करते हैं तो जो, अ, सीन के आउटसाइड है वो आपको हाइड हो जाता है। तो आप देख सकते हैं हमारा सीन जो है ये बिल्कुल जूम हो गया। अब देखिए ये कैरेक्टर जो है कुछ इस तरफ चला गया और मैं चाहता हूँ कि जब ये कैरेक्टर जिस तरह से चल रही है उसी टाइप से हमारा सीन जो भी है वो भी चलता रहे। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जाते हैं, एक और पॉइंटर लगाते हैं यहाँ पे लास्ट में F6 लगाते हैं यहाँ पे और इसको राइट बटन क्लिक करते हैं और क्लासिक ट्विन कर देते हैं। अब हमें क्या करना है, इसको यहाँ से हम हटाते हैं और हमारा कैरेक्टर जो है यहाँ पे आ गई। तो हम इसको चाहते हैं इस सीन के अंदर, तो मैं क्या करता हूँ, इसको ड्रैग करता हूँ कुछ इस टाइप से। यहाँ पे हमने इस सीन के अंदर मैंने इसको ला दिया और फिर से मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। आप देख सकते हैं ये जिस तरह से इसका कैरेक्टर चल रही है उसी टाइप से इसके जो बैकग्राउंड है वो भी मूव हो रहा है। मैं आपको चला के दिखाता हूँ, देखिए आप देख सकते हैं इसके जो बैकग्राउंड है वो भी मूव हो रहा है।
तो ऐसे ही आप अगर बीच में भी इसको आप कहीं पे भी लगाना चाहते हैं, एफ सिक्स लगा के आप इसको अलग टाइप से मूवमेंट करा सकते हैं। मान लीजिए हम चाहते हैं कि इस कैरेक्टर को मैं थोड़ा सा यहाँ से जूम आउट कर दूं इस टाइप से, और इसको हम इस टाइप से, अभी आपको दिखाता हूँ। देखिए अब यहाँ से देखिए फिर से ये जूम होना शुरू हो गया है। और अगर फिर से मैं चाहता हूँ यहाँ पे आने के बाद अगर ये थोड़ा सा जूम आउट हो जाए यहाँ पर इस टाइप से, अब मैं चला के दिखाता हूँ। तो इस टाइप से दोस्तों कोई भी सीन जब क्रिएट करते हैं तो कोशिश करें कि हम कैरेक्टर को हम छोटा बड़ा ना करके उसको हम कैमरा की मदद से उस कैरेक्टर को छोटा बड़ा करा सकते हैं। इससे फ़ायदा क्या होगा कि आप कभी भी जब इस कैमरा को आप हटाते हैं, अगर मान लो इस कैमरा को मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ तो आप देख सकते हैं वो कैरेक्टर जो है सेम पोजीशन पे आ गई है। अगर जो ही हम कैमरा को इस पर क्लिक करते हैं तो वो फिर से वो एनिमेट होके शुरू हो जाता है। आप देख सकते हैं। फिर से आप चाहें तो इसको लगा सकते हैं। आप जहाँ से भी, मान लीजिए इसको हम बड़ा करना चाहते हैं तो इसको मैं बड़ा कर देता हूँ इस टाइप से। और इसी टाइप से मान लीजिए हमारे पास दो कैरेक्टर है, एक और मैं कैरेक्टर लेके आता हूँ। अब देख सकते हैं हमारे पास ये दो कैरेक्टर है। अब जब कोई भी जो सीन हम क्रिएट करते हैं तो पहले ये बोलेगा फिर ये बोलेगी, तो इस टाइप के सीन्स को भी क्रिएट हम कैमरा के द्वारा करा सकते हैं। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ एग्जांपल के तौर पे, हम यहाँ से जो है एक कैमरा का लेयर लेते हैं। आप देख सकते हैं जो ही हमने कैमरा पे क्लिक किए तो हमने ऑलरेडी इसको जूम कर रखे थे तो इसलिए जूम हो गया। तो मैं क्या करता हूँ, इसको यहाँ से सीन में क्रिएट करता हूँ। यहाँ पे मैं इस टाइप कर लेता हूँ और थोड़ा सा कैमरा को छोटा भी कर लेता हूँ इस टाइप से। मान लो हमारा पहला सीन कुछ इस टाइप से है। फर्स्ट सीन को हमने इस टाइप से क्रिएट किए। मैं इसको क्या करता हूँ, यहाँ से मैं इस टाइप से, अब मैं क्या करूँगा कि जो पहला हमारा जो है इस कैरेक्टर अगर बोल रहा है तो मैं क्या करूँगा, इस कैरेक्टर को मैं जूम कर लूँगा। तो मैं यहाँ से क्या करता हूँ, एक फ्रेम पे मैं क्या करता हूँ एफ सिक्स लगाता हूँ और इसको मैं क्रिएट करता हूँ जूम करके, और इसको मैं रखूँगा यहाँ पे। अगर ये कैरेक्टर बोलना शुरू करता तो मैं इसको पहले जूम कर दिया, अभी देखिए ऐसे था, और यहाँ से मैंने जूम कर दिए और इसमें इसको हम हटाते हैं। तो इस टाइप से देख सकते हैं हमारा जो है पहला कैरेक्टर हमारा इस टाइप से, फिर इस टाइप से सीन हो गया। अगर फिर से ये जो कैरेक्टर है ये अगर बोलना शुरू करती है तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे आते हैं, एक यहाँ पे एफ सिक्स लगाइए और मैं क्या करूँगा अब की बार जो है इसको मैं साइड करता हूँ और इसको मैं यहाँ पे ला देता हूँ कुछ इस टाइप से। अब देखिए इस टाइप से जो है कट के ये जो है इस पे आ गया। तो इस टाइप से आप कोई भी सीन को क्रिएट कर सकते हैं। और मैं फिर से क्या करता हूँ, यहाँ पे अगर आते हैं दोनों अगर बोलना शुरू ख़त्म कर दिया तो मैं इसको एक बार फिर से दोनों को सीन में ला देता हूँ। तो अगर मैं अभी कंट्रोल इंटर प्रेस करता हूँ, देखिए पहले ऐसे था सीन, फिर इसने, तो इस टाइप से जो है कोई भी सीन को आप camera के द्वारा भी क्रिएट कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों आज की इस वीडियो में camera का यूज हम कैसे करते हैं। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर दोस्तों मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे मैं कोई भी आगे वीडियो लेकर आऊँ तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए thank you.